हाँ जी डियर स्टूडेंट्स, बेटा ये क्लास 12th हिंदी का HBSE BOARD का दो वीडियोस दो पार्ट्स में अपलोड कर दी गई। ये थर्ड वाली वीडियो अपलोड की करने जा रही हूँ बेटा। इसमें वितान भाग का पोर्शन भी है और, और एक पोर्शन ये वाला, ठीक है, आपका ये अलग से ना अभिव्यक्ति और माध्यम, ठीक है, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग से है। 10 मार्क्स का आपका इसमें से आना है वितान भाग में से, और 10 मार्क्स का बेटा इसमें से आना है अभिव्यक्ति और माध्यम में से। बस आप क्वेश्चन जल्दी से सुनते जाइए, जितने मर्जी मार्क्स का आता है, बस आप जल्दी से फटाफट क्वेश्चन आंसर सुनते जाइए बच्चा, ठीक है। मैं बोलती हूँ फटाफट सुनो जल्दी से ध्यान से, क्योंकि 4 सेट आने हैं। सोच के देखो, मैं कोई भी क्वेश्चन पढ़ूँगी ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चन पेपर्स में कहीं ना कहीं एग्जिस्ट तो कर ही जाएगा ना वो। 4 क्वेश्चन पेपर्स के लिए कंटेंट्स कलेक्ट करना, आप सोच के देखो। चलिए देखिए बेटा, वितान भाग 2 प्रश्नों के उत्तर दीजिए, टू बाय फाइव यानी कि 5 क्वेश्चन हैं टू टू मार्क्स के। जूझ पाठ का मुख्य भाव स्पष्ट कीजिए। जूझ का शाब्दिक अर्थ है संघर्ष। इस पाठ, इस पाठ में लेखक ने एक बच्चे की पाठशाला जाने की इच्छा शक्ति तथा इच्छा पूर्ति के लिए संघर्ष का चित्रण किया है। इसमें, इसमें लक्ष्य प्राप्ति के लिए जीवन संघर्ष की गाथा का वर्णन है। यहाँ कथानायक के जीवन के संघर्षों का मामर्क-, मामर्मिक, मामर्मिक चित्रांकन किया है, जो अपनी कोमल अवस्था, कोमलावस्था या कोमल अवस्था से निरंतर संघर्ष करता रहता है। सेकंड क्वेश्चन देखिए जी, महाकुंड की विशेषताएं लिखिए। आंसर, स्तूप की, स्तूप की दाईं तरफ, तरफ एक लंबी गली के आगे महाकुंड है। गली को दैव मार्ग डिवनी, डिव-, डिविनिटी स्ट्रीट नाम दिया गया है। माना जाता है कि उस सभ्यता में सा-, सामूहिक स्न-, स्न-, स्नान किसी अनुष्ठान का हिस्सा होता था। कुंड 40 फुट लंबा और 25 फुट चौड़ा और 7 फुट गहरा है। इसमें उत्तर और दक्षिण की ओर से सीढ़ियां उतरती हैं। इसके तीन तरफ साधुओं के लिए कमरे बने हैं। उत्तर दिशा में दो पंक्ति, दो पंक-, अ, दो पंक्तियों में 8 स्नान घर हैं और इसमें से किसी का भी दरवाजा दूसरे दरवाजे के सामने नहीं खुलता। इस कुंड में पक्की पंक-, पक्की ईंटों का जमाव है जिससे पानी रिस न सके और बाहर का गंदा पानी भीतर ना जा सके। कुंड के तल और दीवारों पर ईंटों के बीच चूने और चिरोड़ी, चिरोड़ी के गारे का प्रयोग किया गया है। पीछे की दीवारों के साथ दूसरी दीवार खड़ी की गई है जिसमें सफेद डामर का प्रयोग है। कुंड के जल के लिए, कुंड के जल के लिए दोहरे घे-, अ, घेरे वाला एक कुआँ है। कुंड से पानी को बाहर निकालने के लिए पं-, पक्की ईंटों से बनी हुई नालियां हैं जो ढकी हुई हैं। चलिए जी, कंप्लीट होते हैं। 2 मार्क्स का था बेटा ये भी, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए जी, मोहनजोदड़ो का क्या अर्थ है? वर्तमान में इसे किस नाम से पुकारा जाता है? मोहनजोदड़ो का अर्थ है मुर्दों का टीला। ठीक है जी, मुर्दों का टीला। यह पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित एक प्रसिद्ध पुरा, पुरातन स्थान है, जिसे अब मोहनजोदड़ो के नाम से पुकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी। चर्चिल चर्चिल को जन्मजात बहादुर क्यों कहा गया है? चर्चिल अपने आंसर देखिए, चर्चिल अपने साथियों समटस आइज आइजनवाहर और और अर्नोल्ड के साथ उन फ्रांसीसी गाँव में गए थे जिन पर पहले ब्रिटिश सैनिकों ने कब्जा कर लिया था और फिर मुक्त कर दिया था। चर्चिल एक टारपीडो नाव पर थे जिससे तटों पर गोलाबारी की जाती थी। उन्हें डर डर नाम की चिड़िया का पता तक नहीं था, इसलिए उन्हें जन्मजात से बहादुर कहा जा गया है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हॉलैंड के प्रतिरोधी दल लोगों की किस प्रकार सहायता करते थे? आंसर, फ्री नीदरलैंड्स दल के लोग जर्मन लोग के अत्याचारों से राहत पाने के लिए पीड़ितों के लिए नकली पहचान पत्र बनाते थे, उन्हें आर्थिक सहायता दिया करते थे और कार्य कर सकने वाले युवा ईसाइयों के लिए काम ढूँढने में सहायता करते थे। वे पुरुषों के साथ राजनीति और काम धंधे की बात करते थे और तो औरतों के साथ भोजन और कष्ट के समय की बातें करते थे। सदा सहायक और खुशदिल दिखाई देने वाले देने वाले वे लोग बच्चों से अखबारों और किताबों की बातें करते थे। वे हर अवसर पर फूल और उपहार दिया करते थे और कष्ट में पड़े अज्ञातवास काटने वालों की सहायता कर उनका दिल जीत लेते थे। अज्ञातवास होते जेल वगैरह, ठीक है। चलिए ट्वेल्थ देखिए बेटा, ठीक है, ट्वेल्थ क्वेश्चन से अब बेटा वितान भाग आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, टेन मार्क्स का कंप्लीट। अब नेक्स्ट पोर्शन आपका स्टार्ट हो रहा है अभिव्यक्ति और माध्यम, अभिव्यक्ति और माध्यम, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग से सारे चैप्टर्स हैं इसमें ना जी। चलिए देखिए, इंटरनेट पत्रकारिता क्या है, इसके स्वरूप और इतिहास पर प्रकाश डालिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट मेरे को लग रहा है पूरे का पूरा मॉडल टेस्ट पेपर बेटा, चार के चार मॉडल टेस्ट पेपर में कहीं ना कहीं तो ये सारे क्वेश्चंस आपको मिल ही जाएँगे। इंटरनेट पत्र, पत्रकारिता से तात्पर्य है इंटरनेट पर समाचार पत्रों को प्रकाशित करना तथा सूचनाओं का आदान प्रदान करना ही इंटरनेट पत्रकारिता कहलाता है। इंटरनेट पर किसी भी रूप में समाचारों, लेखों, परिचर्चाओं, वाद विवादों आदि के माध्यम से अपने समय की धड़कनों को महसूस करना तथा उन्हें दर्ज करना ही इंटरनेट पत्रकारिता कहलाता है। जैसे ई न्यूज़पेपर वगैरह, ठीक है, ई पेपर, ई न्यूज़पेपर, उसके बारे में पूछ रही। चलिए, इंटरनेट का स्वरूप और इतिहास। इंटरनेट पत्रकारिता सूचनाओं को तत्काल उपलब्ध करवाता है। यह हमें एक ही स्थान पर बैठे-बैठे विश्व के कोने-कोने की जानकारियां और सूचनाएँ प्रदान करता है। विश्व के प्रकाशन समूह तथा निजी कंपनियां इंटरनेट पत्रकारिता से जुड़ी होती हैं।
विश्व स्तर पर क्योंकि विश्व स्तर क्यों कह रहे हैं? W W W W W W means world wide web, ठीक है। तभी तो वो ग्लोबल इंटरनेट हमें न्यूज़ वगैरह दिखाता है, तभी तो सभी देखो उन्होंने कहा ना कि सभी पूरे विश्व की सारी सूचनाएं दिखाता है। विश्व स्तर पर इंटरनेट पत्रकारिता इस समय तीसरे दौर पर है। इसके मुख्य, ये छोटे क्वेश्चन में आया हुआ था, देखो कि कौन से दौर पे है ना, एमसीक्यूज में था। इसके मुख्य दौर इस प्रकार है। पहला दौर, पहला दौर इंटरनेट पत्रकारिता का पहला दौर सन उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ बानवे तक माना जाता है। दूसरा दौर इंटरनेट पत्रकारिता का दूसरा दौर सन यानी कि फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन उसकी बातें करें, दौर उन्नीस सौ तिरानवे से दो हज़ार एक तक माना जाता है दूसरा दौर। अब है जी तीसरा दौर। तीसरा दौर है इंटरनेट का तीसरा दौर 2002 से लेकर अब तक जो चल रहा है, यानी कि हम तीसरे दौर में चल रहे हैं। वास्तव में इंटरनेट पत्रकारिता का आरंभ सन उन्नीस सौ तिरासी से 2002 के बीच हुआ। इस अवधि में तकनीक के स्तर पर इंटरनेट का बहुत विकास हुआ। इसी बीच नई वैध भाषा H T M L hyper text markup language आई और इसके साथ साथ ईमेल तथा न्यू तथा न्यू मीडिया के नेम पर डॉट कॉम कंपनी भी आई। ठीक है जी, dot com company new media, ठीक है, आई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, समाचार लेखन के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, इसी क्वेश्चन का काफी टाइम से मेरे को इंतजार था, क्योंकि हम जब क्वेश्चन पेपर्स डिस्कस किया उसमें ये क्वेश्चन आया हुआ था। मैंने कहा भी था कि आपको फिर बाद में इसका सोल्यूशन प्रोवाइड करवाऊंगी, ठीक है। ध्यान से पढ़ो, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग है। डब्ल्यू वाले how, why, when, where English में करते हो ना आप लोग, ये वही वाले तो है, ठीक है। समाचार लेखन के छह छह कंकारों का वर्णन कीजिए। छह छह कंकारों से तात्पर्य समाचार लेखन में कब, कहाँ, कैसे, क्या, कौन, क्यों, ठीक है जी, when, where, how, what, who, why, इन्हीं छह प्रश्नों को छह कंका ककार कहा जाता है। ककार, ककार, ठीक है जी। इन्हीं ककारों के आधार पर किसी घटना, समस्या तथा विचार आदि से संबंधित खबर लिखी जाती है। आप सोच के देखो बच्चा, कोई न्यूज़ लिखनी है, कोई इंसिडेंस हो गया, कब हुई, कहाँ हुई, क्यों हुई, कैसे हुई, कैसे से क्वेश्चनिंग आती है, ऐसी आती है ना, तो आप खुद भी देखो अपने आप ही आपको पता लगेगा कि कोऑर्डिनेट करके कि कितना अच्छा सा आंसर है सच में, है ना जी। चलिए देखिए, संबंधित खबर लिखी जाती है। ये ककार की समाचार लेखन का मूल आधार होते हैं, इसलिए समाचार लेखन में इनका बहुत महत्व है। छह ककारों को हम इस प्रकार स्पष्ट कर सकते हैं। तुमने भी ऐसे बहुत अच्छे से लिख के आना बेटा, ये नंबर वन नंबर टू बनाकर। कब देखिए अंडरलाइन कर देना, ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर देना। ये देखिए कब, देखिए यह समाचार लेखन का आधार होता है। इस ककार के माध्यम से किसी घटना तथा समस्या के समय का बोध होता है। जैसे बस दुर्घटना कब हुई, बस दुर्घटना सुबह आठ बजे हुई। क्वेश्चनिंग आंसरिंग, ठीक है, एग्जाम्पल भी दे दी, देखो कितनी अच्छी। नेक्स्ट, कहाँ, इस ककार को आधार बनाकर समाचार लिखा जाता है। इसके माध्यम से किसी इसके माध्यम से किसी घटना और समस्या के स्थान का चित्रण किया जाता है। जैसे बस दुर्घटना कहाँ हुई? बस दुर्घटना करनाल में हुई। नेक्स्ट जी, कैसे? इस ककार के द्वारा समाचार का विश्लेषण, ये अंडरलाइन कर लो बच्चे, देखो कहाँ कहाँ में क्या लिखा जाता है, ठीक है, कैसे, कहाँ आधार बनाकर समाचार, इसके माध्यम से किसी घटना और समस्या के बीच का चित्रण, कहाँ का मतलब चित्रण प्रस्तुत किया जाता है कि कहाँ हुई है पूरा, ठीक है, एविडेंस दिखा बताया जाता है। कैसे में क्या करें, विश्लेषण, वितरण तथा व्याख्या की जाती है। क्या कैसे इस कंकार के द्वारा समाचार का विश्लेषण, वितरण तथा व्याख्या, कीवर्ड्स उठाने होते हैं बेसिकली, आता तो सभी को सब कुछ है, कीवर्ड्स उठा के कोऑर्डिनेट करके लिख देना होता है जी। चलिए, क्या यह ककार भी समाचार लेखन का आधार माना जाता है, इसके द्वारा समाचार की रूपरेखा तैयार की जाती है। क्यों? इस ककार के द्वारा समाचार के विवरा विवरणात्मक, व्याख्यात्मक तथा विश्लेषणात्मक पहलुओं पर प्रकाश डाला जाता है, ठीक है, उन्हीं को ही रिवाइज कर रहे हैं। कौन? इस ककार को आधार बनाकर समाचार लिखा जाता है। चलिए बेटा, इसी के साथ ही आपका ये मॉडल टेस्ट पेपर जो कि अभी फर्स्ट मैंने अपलोड किया, तीन पोर्शन में कंप्लीट होता है, ठीक है। होप सो मैं नेक्स्ट नेक्स्ट भी है बेटा हमारे पास मॉडल टेस्ट पेपर टू, ठीक है, ट्राई करते हैं अगर ये भी अपलोड हो जाता है। चलिए, thank you students, thank you, all the very best बेटा।